क्वेशन क्या कहता है तो अर्थमेटिक मीन ऑफ 3A & 4B is greater than 50 and A is twice B than the smallest possible integer of A is क्या कह रहा है क्वेशन में कि 3A और 4B का जो अर्थमेटिक मीन होगा वो बड़ा है 50 से A के बारे में A और B की कंडिशन क्या दे रखिए कि A जो है दुगना है 20 ठीक है smallest possible integer पूछ रहा है A का क्या होगा ठीक तो सबसे पहली कंडिशन क्या दे रखिए कि 3A और 4B का मीन मतलब 3A plus 4B by 2 greater है किस से 50 से अर्थ फर्दर क्रेशन में क्या दे रखा है कि A जो है टू टाइम है B से ठीक है जो B की वैलू होगी जो A की वैलू होगी वो टू टाइम से B के अब यह जो वैलू है हम क्या करेंगे इस रिलेशन से B की वैलू find out कर लेता है तो B की इतना बरापर हो जाएगा A by 2 के बरापर हो जाएगा ठीक है यह A by 2 को हम यह क्या पूट कर देंगे इस B की जगब के पूट कर देंगे तो 3A plus 4 A by 2 divided by 2 is greater than 50 हो जाएगा आगे फर्दर इसे simplify करेंगे तो यह क्या हो जाएगा 2 से यह 4 simplify होगा तो 2 हो जाएगा है आप है It means 5A by 2 is greater than 50 that means if 5A is greater than 100 ठीक है यह 2 इदर multiply हो जाएगा तो यह हो जाएगा A की value क्या होगी A is greater than 20 A की value क्या है वो 20 से बड़ी है तो जो सबसे smallest possible integer होगा जो A की value 20 से बड़ी होनी चाहिए वो क्या होगी 21 option 3 is question का सही answer